स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों, वैसे तो मैं आपको साइंस पढ़ाती रहती हूँ, आप जब भी हमारी आपकी मुलाकात होती है तो साइंस के द्वारा ही होती है, साइंस का ही हम कोई टॉपिक स्टडी करते हैं, कोई चैप्टर पढ़ते हैं। बट आज मैं आपको साइंस के अलावा गॉड से मिलवाने वाली हूँ। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा सुना आपने, गॉड से मिलवाने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम गॉड के बारे में कुछ चीज़ें जानते हैं। देखिए, गॉड है ये तो साइंस के हर एक स्टूडेंट, हर एक टीचर या साइंटिस्ट सभी बिलीव करते हैं कि गॉड है। और गॉड है इसका सबसे बड़ा प्रूफ क्या है? सबसे बड़ा प्रूफ है हमारा अपना खुद का शरीर। ओके, हमारे अपने खुद के शरीर में इतना सारा मैनेजमेंट करना, ठीक है, कि बाहर से जैसे आ, आपको चींटी ने काट लिया, पूरे शरीर में कहीं एक पैर में भी आपको चींटी ने काट लिया तो आपको महसूस हुआ है ना, आपको वो फील कराया गया कि वहाँ पर किसी इंसेक्ट्स ने आपको काटा है, चींटी ने आपको काटा है, ये चीज़ आपको पता पड़ा है ना कि आप वहाँ पर उस पॉइंट पर अपने बॉडी के सिर्फ उस हिस्से पर ध्यान दीजिए, वहाँ पर चींटी काट रही है तो आपका ध्यान जाना चाहिए ताकि वहाँ पर ज़्यादा नुकसान ना हो। ओके, तो एक चींटी का काटना भी हमको महसूस होता है। अगर कहीं हमारा हाथ किसी गर्म चीज़ पर पड़ जाता है तो फट से हम अपना हाथ हटा लेते हैं। ये चीज़ भी हमको महसूस कराया जाता है कि अगर आपको दर्द का एहसास नहीं होगा तो ज़्यादा नुकसान होने की संभावना है। ठीक है, ये सब चीज़ें, सब चीज़ें, ये सब कुछ इतना मैनेज करके बॉडी को बनाना कि आप कुछ खा रहे हैं, उसका खाने के बाद डाइजेशन होगा, डाइजेशन के बाद ग्लूकोज बनेगा, उसको सेल तक पहुंचाना है, पहुंचाने का काम कौन करेगा? ब्लड कर लेगा। ठीक है, तो ब्लड ने ग्लूकोज पहुंचा दिया, ग्लूकोज को तोड़ के एनर्जी कैसे निकाला जाए, तो इसके लिए बॉडी के अंदर ऑक्सीजन पहुंचाना जरूरी है। ठीक है, तो इन्वायरमेंटल गैसेस को नोज बनाया गया है ना, कि नोज के थ्रू इन्वायरमेंटल गैसेस को, जिसमें कि ऑक्सीजन ज़्यादा है, मतलब ऑक्सीजन रिच इन्वायरमेंटल गैसेस को बॉडी के अंदर, लंग्स के अंदर पहुंचाया जाए। ओके, ताकि ऑक्सीजन भी सेल तक पहुंच सके और ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन हो सके, एनर्जी रिलीज हो सके। अब एनर्जी तो बन गया, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। क्या प्रॉब्लम हुई? कुछ वेस्ट मटेरियल बन गया। अब इन वेस्ट मटेरियल का क्या किया जाए? वापस ब्लड में डाल करके इनको किडनी तक भेजा जाए, ठीक है, ताकि किडनी से इनको शरीर से बाहर निकाला जाए। मतलब बहुत सारी फंक्शंस, फंक्शंस की बाढ़ आई होती है ना, इतने सारे फंक्शंस और इतने सडनली होते, इतने क्विकली होते हैं। आप जस्ट इमेजिन कि आपने एक बार इनहेल किया, सांस लिया आपने, और हमारे लंग्स में जो गैसेस भरे हैं, और वो गैसेस पूरे बॉडी में, मतलब यहाँ से सांस लिया आपने, गैसेस गए, वहाँ पर एक्सचेंज हुआ, ऑक्सीजन को फटाफट हीमोग्लोबिन ने पकड़ा और लेकर के पहुंचा कहाँ, हमारे आ, लेकर के वो ब्लड में पहुंचा और ब्लड को हार्ट में भेजा गया। हार्ट ने फट से ब्लड को इतनी तेज़ी से पंप किया कि ब्लड जो है हमारे पूरे शरीर में हर जगह ब्लड पहुंचा दिया गया, ऑक्सीजन पहुंचा दिया गया, वहां से कार्बन डाइऑक्साइड लेके आ गए, वापस कार्बन डाइऑक्साइड आकर के लंग्स को दे दिया और तब हम सांस छोड़ते हैं, यानी कि तब हमारा होता है, हम करते हैं एक्सहेल। ओके, तो इनहेल और एक्सहेल के बीच में इतना सब कुछ हो गया है ना, तो ये क्या है, एक चमत्कार है।
एक चमत्कार है, ठीक है। हमारे ब्रेन में हम जो कुछ सोचते हैं, समझते हैं, कितनी हमारी इंटेलिजेंसी है, हम कितना समझ सकते हैं, या आपने अपनी पूरी लाइफ में कुछ भी अगर देखा है तो उस चीज़ को सेफ रखा जाता है कहाँ, आपके ब्रेन के अंदर। और हमारा ब्रेन तो कमाल का होता है, कमाल का ब्रेन होता है। आपको लगता है कि आप देखते हैं अपनी आँखों से, बट आँखों से नहीं देखते हैं, दिखाता आपका ब्रेन है, ठीक है। क्योंकि अगर आपके सामने रस्सी रखी हुई है, ठीक है ना, सपोज करो कि एक छोटा सा रोप रखा हुआ था, रस्सी रखी हुई है और आपको वो रस्सी रस्सी नहीं दिखाई दे रही है, बल्कि आपको वो सांप दिखाई दे रहा है। सपोज करो, ठीक है, कि आपको सांप दिखाई दे रहा है, तो एक्चुअल में आपको वो सांप ही दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर खड़े सौ लोगों को वो रस्सी दिखाई दे रही है, बट आपको वो सांप दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि आप देखते आंखों से नहीं है, देखते हैं अपने ब्रेन से, अपने दिमाग से देखते हैं, ठीक है। तो हमारा ब्रेन हमको दिखाता है, हम जो सुनते हैं हम कान से नहीं सुनते हैं, अपने दिमाग से सुनते हैं। ये तो केवल एक मीडिएटर है जो कि मैसेज को ले जाकर के ब्रेन तक पहुंचाते हैं, ओके। और किस तरीके से काम होता है, हमारे न्यूरॉन्स कैसे काम करते हैं, है ना, किस तरीके से आयन का एक्सचेंज होता है, हमारी बॉडी के अंदर हार्मोन्स कितने ज़्यादा ज़रूरी हैं और हार्मोन्स का डिसबैलेंस होने से क्या-क्या हो सकता है, हार्मोन्स कितने प्रॉपर तरीके से होने चाहिए, मतलब इतना सोच नहीं सकते हैं ना, बियॉन्ड थिंकिंग, बियॉन्ड लिमिट है कि आप ये चीज़ सोच सकें, समझ सकें कि हमारे शरीर को कैसे बनाया गया है, ठीक है। अब ये तो शरीर, अपने शरीर की बात हो गई। बाहर में आप देखो, है ना, गॉड की महिमा देखो आप कि बाहर में गॉड ने जो है ना वाटर बनाया, ठीक है, पानी गॉड ने बनाया, तो उसमें दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन को कंबाइन कर दिया तो वो वाटर बन गया। जबकि हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन एक ज्वलनशील गैस है, ओके, और ऑक्सीजन क्या है, जलने में हेल्प करता है, और दोनों के कॉम्बिनेशन से जो एच टू ओ बना वो क्या है, वो पानी है, वो आग बुझाता है, ठीक है। अगर पानी ये नहीं बना होता, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन अगर मिल करके, है ना, दोनों शेयरिंग करके बॉन्ड बना करके, कोवेलेंट बॉन्ड बना के यदि एच टू ओ मॉलिक्यूल नहीं बनाए होते तो आप क्या पीते, है ना, कपड़े कैसे धोते, खाना कैसे पकाते, कितना मुश्किल होता। बॉडी को सर्वाइव करने के लिए उन्होंने पानी बनाया, क्योंकि हमारे ब्लड में भी तो पानी ही है, ठीक है, ब्लड में प्लाज्मा है, पानी है। तो आप सोच के देखो कि आपका शरीर तो बनाया ही, साथ में शरीर को सर्वाइव करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है एटमॉस्फेयर में, वो सारी चीज़ें भी आपको अवेलेबल कराई हैं। किसने? गॉड ने। ओके, प्लांट बनाया इसलिए ही ताकि वहाँ से ऑक्सीजन आपको मिल सके और प्लांट को भी, प्लांट भी जिंदा कैसे रहेगा, तो जो आप सी ओ टू यहाँ पर जो सी ओ टू दे रहे हो वो सी ओ टू प्लांट ले ले रहा है ताकि इन्वायरमेंट का बैलेंस बना रहे, ग्लोबल वार्मिंग ना हो। कितना बड़ी, कितनी बड़ी सोच है, है ना। हम जो है एक कंप्यूटर कोई रोबोट बना देते हैं और रोबोट बना करके अपने आप को बहुत इंटेलिजेंट समझते हैं, लेकिन बॉडी के फंक्शंस देखने के बाद महसूस होता है ना, ये एहसास होता है कि क्या है हम, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है हम, है ना। हमारे पास मतलब उतना तो हम सोच ही नहीं सकते, सोचते हैं अच्छा चाँद पे पहुँच गए, बहुत बड़ा कमाल कर दिया, कुछ नहीं कमाल किया है, ठीक है, क्योंकि गॉड, गॉड है ना, सब कुछ उनकी प्लानिंग है, सब कुछ एवरीथिंग, सब कुछ प्लान है और धरती को बनाने वाले गॉड हैं। आप अगर चाँद तक पहुँच रहे हैं तो उसमें भी गॉड का कुछ होगा, उन्होंने कुछ सोचा होगा कि ठीक है भाई तुम देख लो, जाओ चाँद भी देख लो, है ना, जाकर के मंगल भी देख के आओ, तो कुछ ना कुछ तो सोचा ही होगा गॉड ने। तो सबसे बड़ा अजूबा है हमारा शरीर, शरीर के फंक्शंस पढ़ते जाओ ना तो दिमाग चकरा जाता है कि ओहो, मतलब इतना कुछ, इतना सिस्टमेटिक, ये यहाँ से गया तो यहाँ, और इसको इस तरीके से यहाँ से बाहर निकालने की व्यवस्था करो, इसको यहाँ से ऐसे अंदर लेने की व्यवस्था करो, ओहो बहुत जस्ट इमेजिन है, ठीक है। आप देखो फर्टिलाइजेशन होता है, एक जाइगोट बनता है, जाइगोट सिर्फ एक सेल है, सिर्फ एक सेल है, ठीक है, और उस एक सेल ने फीटस का रूप ले लिया, एक सेल ने एक बेबी का रूप ले लिया, एक सेल से एक बच्चा तैयार हो गया, ठीक है, जिसमें हार्ट है, जिसके अंदर लंग्स है, आईज है, मतलब ऑल बॉडी, लीवर है, उसके अंदर एलिमेंट्री कैनाल है, वो पूरा बच्चा रेडी हो गया सिर्फ एक सेल से, और वो भी एक सेल फर्टिलाइजेशन के दौरान बना है ना, मतलब आफ्टर फर्टिलाइजेशन बना है जाइगोट, ठीक है। ये सब चीज़ें साइंस के स्टूडेंट यदि आप हैं तो आप समझ रहे हैं, है ना। तो मैंने बात किया यहाँ पर एक ऊपर वाले गॉड के बारे में कि गॉड की तो महिमा ही अपरंपार है, और केवल अगरबत्ती दिखाना या फिर घंटी बजाना या माला जपना यही गॉड की पूजा नहीं है। मैं ये सब चीज़ें तो नहीं कर पाती हूँ क्योंकि समय नहीं मिलता है, लेकिन अपना कर्म करना ये सबसे बड़ी पूजा है, और भगवान में अटूट विश्वास रखना, विश्वास तो करना ही पड़ता है, है ना। सब्जेक्ट जब पढ़ते जाओ ना तो विश्वास नहीं भी होना रहेगा ना तो वहाँ पर तो होके ही रहता है। आपको ट्रस्ट करने पर मजबूर कर देती है ये साइंस, विवश कर देती है जब आप साइंस पढ़ते हैं, ठीक है, साइंस पढ़ते हैं जब आप साइंस पढ़ाते हैं, ओके। तो बच्चों गॉड हैं, नो डाउट, है ना, गॉड हैं, लेकिन अब आज मैं जो बात कर रही हूँ आपसे, गॉड की तो महिमा हमेशा बनी रहेगी हमारे ऊपर, लेकिन हमारे इस शरीर को जब गॉड ने दिया तो शरीर में हो सकता है कि हमारी ही अपनी खुद की लापरवाही से, या लापरवाही नहीं भी कहें, मतलब खान पान कुछ ऐसा है, ऐसा इन्वायरमेंट है कि शरीर में, शरीर तो गॉड ने दिया है, बट इसमें कुछ अगर डिफेक्ट आ जाए, कहीं कोई परेशानी आ जाए इस मशीन में, तो उस परेशानी को ठीक करने वाला कौन है? तो उस परेशानी को भी ठीक करने के लिए गॉड ने ही दूसरे गॉड बनाए हैं, और मैं आपको उनसे ही मिलवाना चाहती हूँ। बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ मैं मेरे गॉड से आपको मिलवाना चाहती हूँ। मैं हो जाती हूँ साइड, और देखिए सामने देखिए, बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ मेरे गॉड, मेरे भगवान, मेरे भगवान। देखिए कहते हैं कि डॉक्टर्स जो होते हैं वो भगवान के दूसरे रूप हैं और ये चीज़ देखने के लिए भी मिल गया। मैं तहे दिल से thank you बोलना चाहती हूँ सर को, बहुत बहुत thank you, बहुत thank you, क्योंकि आप समझ नहीं सकते कि किस किस सिचुएशन में सर ने साथ दिया है और साथ ही नहीं दिया बल्कि बहुत ही हेल्पफुल नेचर है सर का। ऐसी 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 समस्याओं को भी सुलझाया है सर ने। कुछ जगह पे इतनी बड़ी हमारी हेल्प की है, इतनी बड़ी मदद की है कि जिसके लिए मैं लाइफ लॉन्ग सर को कितनी कितना भी धन्यवाद दे दूँ, चाहे कुछ भी मैं सर के लिए करूँ, वो शायद कम रहेगा। बहुत बहुत thank you sir, बहुत बहुत thank you. बहुत बड़ी आ, समस्या होती है और उसमें वहाँ पर सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि नियमों के साथ चलना। सर ने हमारी समस्या को सुन करके उन नियमों को साइड में रख करके और हमारी मदद की है। मैं बहुत उस चीज़ को मैं कभी भी भूल नहीं सकती हूँ, सर के उस हेल्प को कभी भी भूल नहीं सकती हूँ। और सर के सर जो ट्रीटमेंट देते हैं वो इतना लाजवाब, इतना शानदार ट्रीटमेंट होता है कि आप सोच नहीं सकते, अनबिलीवेबल, बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट। मुझे मैं अपनी बात आपसे करूँ अगर, तो हुआ यूँ कि आ, मैं ना अपनी नींद के साथ बहुत ज़्यादा खिलवाड़ करने लगी थी। मुझे आ, जब सोना चाहिए, नाइट में जब सोना चाहिए तो मैं सोती नहीं थी, बल्कि मैं ये सोचती थी कि सुबह मैं बच्चों को ये चीज़ करवाऊँगी, बच्चों को ऐसे करवाऊँगी, बच्चों को वो करवाऊँगी। क्योंकि मैं थोड़ा सा दो मिनट आपको बताना चाहती हूँ अपने बारे में कि बहुत ज़्यादा पैसन है काम के प्रति ना। टीचिंग करवाना मतलब एक स्कूल मेरा ये है, बहुत सारी आप देखेंगे कि स्कूल बिज़नेस है, वहाँ पर बिज़नेस के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, बट स्कूल मेरे लिए बिज़नेस नहीं है, मेरा पैसन है, है ना, पैसन है। कहते हैं कि उसमें वो चीज़ टीचिंग एक ऐसा लगता है ना, मैं जब पढ़ाती हूँ तो मैं चार घंटे छः घंटे भी पढ़ाऊँगी ना तो मुझे लग, महसूस नहीं होता है कि छः घंटे निकल गए। तो पढ़ाने के लिए ना मैं बहुत सारा डांट भी सुनती रहती हूँ, बहुत डांट पड़ती है मुझे कि दिन भर वहाँ काम करती हो, फिर नाइट में ये ऑनलाइन स्टडी का क्या है, इसको बंद कर दो, बहुत डांट सुननी पड़ती है। लेकिन सब चीज़ों से लड़ करके भी मैं पढ़ाती हूँ, क्योंकि अगर मैं पढ़ाऊँगी नहीं ना, बच्चों के साथ नहीं हूँ ना, तो ऐसा लगता है जैसे साँसें रुक गई हूँ। तो इस तरीके से मैं ना रात रात भर काम करती थी, मॉर्निंग ओरल रेडी करती थी कि बच्चों को सुबह मैं ये चीज़ पढ़ाऊँगी, ये चीज़ रेडी करूँगी, और इस तरीके से करते करते सोचते सोचते फिर उसके बाद चलो मान लो कि सारा काम मेरा हो गया और मैं बेड पे गई सोने के लिए, तो सोते टाइम भी ना मैं नेक्स्ट डे की प्लानिंग क्या रहेगी, है ना, ऐसे क्या करूँगी, ऐसे समझाऊँगी, वैसे समझाऊँगी, इतना ज़्यादा मैं ये चीज़ें ना प्लानिंग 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 सोचती थी। नेगेटिव थिंकिंग तो नहीं थी, पॉजिटिव ही थी, बट नींद के साथ इतना खिलवाड़ होने लगा, खिलवाड़ होने लगा बहुत ज़्यादा। ऐसे होते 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 फाइनली यूँ हुआ कि मेरी नींद ही चली गई। <laughs> पहले नींद आती थी तो कहती थी कि सो लो श्वेता, सो लो, है ना, लेकिन मैं सोती नहीं थी। तो नींद ने सोचा कि शायद इनको मैडम को सोना ही नहीं है, ठीक है, कोई नहीं, जाने दो। अब वो।
नींद वाले हार्मोन ही अब सिक्रेट होने बंद हो जाएंगे ना, सोना नहीं है मैडम को। तो उस तरीके से फिर मैं बहुत परेशान होने लगी। सब रात में सोता था और मैं टहलती रहती थी, देखती थी कि अब नींद आ जाए, अब नींद आ जाए, नींद नहीं आती थी, पूरी पूरी नाइट निकल जाए, नींद नहीं आती थी। फिर मैं सुबह रेडी होकर के स्कूल पहुंच जाती थी। स्कूल तो मैं पूरे फुल एनर्जी के साथ काम करती थी, लेकिन घर आके सोचती थी कि चलो दोपहर में भी सो लूँ, तो दोपहर में सोने जाती थी, दोपहर में भी नींद नहीं आती थी। ये इस तरीके से परेशानियाँ जो है ना बढ़ती गई बढ़ती गई। फिर मैंने नींद की गोली लेनी शुरू कर दी। नींद की गोली लेती थी, सो जाती थी। फिर दूसरे दिन ट्राई करती थी, नींद आएगी आएगी आएगी, एक बजे दो बजे तक ट्राई किया, तीन बजे तक ट्राई किया, नींद नहीं आया, तो फिर मैडम को मैसेज करके और सो जाती थी मैं कि आप प्रेयर वगैरह करवा लेना, मैं आ जाऊँगी। तो ऐसे ऐसे इस तरीके से दिन गुजरने लगे। एक लंबा टाइम गैपिंग हो गया जब मैं इन प्रॉब्लम से जूझने लगी कि मुझे नींद नहीं आती है। सिर्फ नींद के सम, मतलब नींद न आना अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि मुझे जुकाम हो जाता था, है ना, बहुत ज़्यादा छींकें आती थी, कमजोरी जैसी महसूस होती थी, क्योंकि नींद पूरी नहीं हो पा रही है ना। हेडेक होता था, सिर दर्द होता था, फिर सिर दर्द की दवा खा रही हूँ, ब्लड प्रेशर की दवा खा रही हूँ, हर परेशानी से जूझती थी क्योंकि मुझे नींद नहीं आती थी, है ना, मेरा नींद पूरा नहीं होता था। तो इस तरीके से काम तो मैं पूरे एफर्ट से लगा कर ही करती थी। जब मैं सर के पास पहुंची और सर को मैंने जब ये सारी बातें बताई, मुझे ये चीज़ एहसास हुआ लेकिन, है ना, कि मुझे सर के पास जाना चाहिए, है ना, क्योंकि सर ही हैं जो मुझे ट्रीट कर सकते हैं और नींद को मेरी वापस जगा सकते हैं कि हाँ हाँ तुम आ जाओ, है ना, अब मैडम को सोना है, नींद चाहिए मैडम को। तो इस तरीके से मैंने ये तो डिसाइडेड ही था, मैं बस टाइम देख रही थी कि कब बीच में मुझे गैप मिले और मैं सर के पास पहुंचूं। तो सर के पास जब मैं पहुंची, सर को मैंने अपनी सारी सिचुएशन बताया कि मैं सोती तो नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं जब स्कूल जाती हूँ तो मैं फुल एनर्जी के साथ काम करती हूँ। तो सर ने उसको बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बताया, समझाया कि देखिए एक बच्चा है और बच्चा भूखा है, है ना, उसको भूख लगी है, तो थोड़ी देर के लिए आप उसको खिलौने वगैरह दे करके दिखा करके, अगर बच्चा रो रहा है भूख से, लेकिन आप उसको खिलौने दिखा करके थोड़ी देर के लिए अगर उसको डाइवर्ट कर सकते हैं, बच्चा चुप हो जाए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी भूख शांत हो गई है ना। बच्चा थोड़ी देर के लिए चुप हो गया है, बट भूख तो उसको अभी भी लगी है। तो आप अपने काम में इतने ज़्यादा काम में जैसे आपका वो पैशन है तो इतने ज़्यादा लीन हो जाते हो कि आपको ये पता नहीं पड़ता है कि आपके शरीर पर क्या इसका साइड इफेक्ट हो रहा है न सोने का। बट ऐसी बात नहीं है कि आपको नींद नहीं आती है ना, मतलब ये समस्या तो है, समस्या उस टाइम थोड़ी सी देर के लिए आप बोल सकते हो, बट वो समस्या है। फिर सर से मैंने ट्रीटमेंट लेना शुरू किया और बहुत ही कम टाइम, मैं आपको बताऊं दो तीन दिन में ही ना मेरी आंखें ऐसे खुल गई, ऐसा लग रहा था जैसे कि कितना पावर मिल गया है, कितनी एनर्जी मिल गई है अपने, ऐसा लग रहा था ना पहले वाले टाइम में मैं पहुंच गई हूँ, है ना। इतना ज़बरदस्त एनर्जेटिक फील हुई, क्योंकि नाइट में आराम से सो लेती थी, फिर दोपहर में एक छोटी सी नैप ले लेना, फिर सो लेती थी। नाइट में भी जब सोऊं तो नींद आ जाती थी, है ना, टैबलेट लिया और सो गए। और ट्रीटमेंट में के तौर पे भी ऐसा नहीं कि बहुत सारा इतना ज़्यादा आपको मेडिसिन दे दिया है कि आप मेडिसिन ले ही ना सकें, ऐसा नहीं है। छोटी छोटी सी मेडिसिन है और बहुत ही कम लिमिटेड मेडिसिन सर देते हैं, चीज़ों को समझाते हैं, उसको एक्सप्लेन करते हैं कि ये चीज़ मैं दे रहा हूँ तो ये किस तरीके से काम करेगा। और मेडिसिन के बारे में समझना ना, समझ ही कॉन्सेप्ट समझ करके और मेडिसिन लेना, वो डबल, अगर मैं साइंस समझती हूँ, साइंस पढ़ाती हूँ, साइंस की टीचर हूँ, तो कॉन्सेप्ट के साथ अगर मैं उस मेडिसिन को लेती हूँ ना तो वो मुझ पर डबल असर करता है ना, मुझे डबल बेनिफिट देता है, उसका दिखता है, उसका असर दिखता है। तो सर ने इस तरीके से ट्रीट किया है और आज का टाइम वो है जब मैं मतलब अपने पुरानी लाइफ में लौट आई हूँ, आराम से सोती हूँ, दोपहर में भी आराम से सो लेती हूँ और फुल एनर्जेटिक महसूस करती हूँ। अब मुझे कोई छींक नहीं आती है, कोई जुकाम नहीं होता है। अदरवाइज़ मुझे ना इतना जुकाम हो जाता था, इतनी कमजोरी सी महसूस होती थी। अब मेरी दोनों आँखें खुली रहती हैं, मेरे सर दर्द की दवा मुझे खाना नहीं पड़ता है, सब कुछ एकदम फिट एंड फाइन, मतलब लाइफ मिल गई। ऐसा लगता है ना कि एकदम उजाला हो गया, सुहाना मौसम है, सब कुछ अच्छा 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 सा लगता है। तो फुल एनर्जी के साथ मैं वापस आई हूँ तो केवल और केवल सर की वजह से। इसलिए सर मैं आपको बहुत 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 thank you बोलना चाहती हूँ। और आपने जिस हिसाब से हमारी उन समस्याओं में मदद की है वो मैं कभी लाइफ में भी नहीं भूल सकती हूँ उन आपके एहसानों को। बहुत बहुत thank you sir, बहुत आपका इतना हेल्पफुल नेचर और इस तरीके से आप जो आपके चेहरे पे स्माइल रहती है, जिस तरीके से आप ट्रीट करते हैं, आपको एक स्माइलिंग फेस से ही पॉजिटिव एनर्जी मिल जाता है। बहुत बहुत thank you sir, thank you so much sir, तहे दिल से thank you sir, बहुत बहुत thank you. मैं आपको बोल नहीं सकती कि आप मेरे लिए क्या हैं, भगवान हैं, ऐसे भगवान जिनको आपको देखना चाहिए कि ये भी भगवान है। देखिए भगवान को तो हमने देखा नहीं है, तस्वीरों में देखा है, ठीक है, बट गॉड जो रियल गॉड है, जो दिखाई देते हैं, ठीक है, दिखाई देने वाले God. Thank you so much sir, thank you so much.